एक किसान था जिसकी एक बहुत ही सुंदर कन्या थी। एक दिन एक लड़का उस कन्या से शादी का प्रस्ताव लेकर किसान के पास पहुँचा। किसान ने लड़के की ओर देखा और बोला, बेटा, तुम खेत में जाकर खड़े हो जाओ, मैं एक एक करके तीन बैल छोड़ूँगा। यदि तुम इन तीनों बेलों में से किसी एक की भी पूंछ पकड़ने में कामयाब हो जाओगे तो मैं तुम्हारा विवाह अपनी पुत्री से कर दूँगा। शर्त बहुत आसान थी, इसीलिए नौजवान लड़के ने एक प्यारी सी मुस्कान देते हुए किसान की शर्त कबूल ली और लड़का खेत में जाकर खड़ा हो गया। किसान ने दरवाजा खोला, में से एक विशाल और भयंकर बैल बाहर निकला। बैल को देखकर लड़का भयभीत हो गया। तभी उसने फैसला किया कि वह इस बैल की पूंछ नहीं पकड़ेगा, बल्कि दूसरे बैल का इंतजार करेगा। यह सोचकर लड़का एक तरफ हो गया और बैल उसके पास से होकर गुजर गया। किसान ने दूसरा दरवाजा खोला, लेकिन यह क्या, इस बार तो पहले से भी विशाल और भयंकर बैल था। भय के मारे वह सोचने लगा कि इससे तो पहले वाला ही ठीक था। लड़के ने इसे भी छोड़ देने की सलाह बनाई और वह बैल भी लड़के के पास से आकर गुजर गया। अंत में किसान ने तीसरा दरवाजा खोला। इस बार लड़के के चेहरे पर मुस्कान दौड़ा, क्योंकि अब की बार उसके सामने एक पतला दुबला और मरैल बैल था। लड़के ने उसकी पूंछ सही से पकड़ने के लिए मुद्रा बनाई और जैसे ही बैल उसके पास पहुँचा, लड़के ने देखा कि उस बैल की तो पूंछ ही नहीं है। कुछ इसी प्रकार की हमारी जिंदगी है जिसमें अवसर आते हैं और हमारी आँखों के आगे से चले जाते हैं। ये हमारा भाग्य ही है कि हम उन्हें पहचान नहीं पाते और डर कर बैठ जाते हैं।